हेलो अस्सलाम वालेकुम, Mai Jawwad आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ इस नए ब्लॉग पे। आप लोग कैसे उम्मीद करता हूँ मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे और अपने कामों में थोड़े थोड़े से व्यस्त होंगे। तो मेरे और रानी की तरफ से आप लोग को हैप्पी दिवाली। एडवांस तो नहीं कह सकते क्योंकि आज ही से दिवाली छोटी बड़ी होती है। सो चलिए पॉइंट पे आते हैं। पॉइंट पे ये है कि जैसे कि पिछले ब्लॉग में मैंने बताया था कि मेरा जो है ना Clutch plate जल गया है, तो वो क्यों जला, उसके पीछे बहुत सारे रीजंस होते हैं। जैसे कि मैं जो है ना जब से गाड़ी लिया तब से ये जो है ना दो बार चेंज हो चुका है और जो कि अभी 46 किलोमीटर हुआ है। बहुत लोगों का क्या है लाख एक एक लाख किलोमीटर चल जाता है, लेकिन उसका जो Clutch plate है वो नहीं जलता, नहीं ख़राब होता है। तो इस वीडियो में मैं जो आपको पॉइंट्स बताने वाला हूँ, तो आप चेक करो कि क्या आप इन पॉइंट्स को फॉलो तो नहीं कर रहे। अगर आप फॉलो कर रहे हैं तो आपका Clutch plate भी बहुत जल्द ही ख़राब होने का चांसेस है। तो ये पॉइंट से आप बचें और अपने Clutch plate को बचाएं। नॉर्मली जो कंपनी फिटेड आती है Clutch plate, वो अगर आप सही तरीके से चलते हैं तो वन लाख किलोमीटर्स प्लस जा सकती है, बट हमारी गलती की वजह से वो क्या है जल्दी ख़राब हो जाती है। तो जाओ और पूरे पॉइंट्स देखो। तो चलिए पॉइंट पे चलते हैं। तो सबसे पहली गलती जो हम करते हैं जिसकी वजह से हमारा Clutch plate पे असर पड़ता है और वो जल्दी ख़राब होता है, वो ये कि बहुत सारे लोग जो है ना clutch को हाफ clutch ऐसे पकड़ के उसके बाद गाड़ी को है ना चलाते हैं, तो जिसकी वजह से जो क्लच प्लेटें होती है वो आपस में घिसती रहती है और गर्म होने की वजह से वो क्या हो जाती है, जल जाती है और ख़राब हो जाती है। तो हमें कभी भी जब भी हम गाड़ी चलाएं तो हमें क्या है clutch plate को sorry not clutch plate, clutch को हमें क्या है छोड़ के चलाना चाहिए। इससे क्या है हमारे Clutch plate पे असर नहीं होगा और सही से हम गाड़ी चला सकते हैं। उसके बाद दूसरी गलती हम क्या करते हैं कि अब मान के चलो गाड़ी एक हमारी 40 से 50 किलोमीटर की स्पीड में जा रही है, सामने से सडन से गड्ढा आया या कोई चीज़ आया, तो हम लोग क्या करते हैं ब्रेक धीरे करने के लिए ब्रेक तो ले लेते हैं और clutch भी पकड़ लेते हैं, लेकिन जब वो जब हमारी गाड़ी धीरे होती है उसके बाद फिर जब स्पीड ब्रेकर क्रॉस करने के बाद जब हम स्पीड निकालते हैं तो हम लोग क्या करते हैं जो गियर होता है वो गियर को हम शिफ्ट नहीं करते, डाउन नहीं करते हैं, उसी गियर में क्या करते हैं clutch को हाफ दबा के उसके बाद गाड़ी को हम क्या करते हैं निकालते हैं, जिसकी वजह से उसका असर अगेन Clutch plate पे जल पड़ता है और इससे भी Clutch plate क्या है हमारा जल जाता है। तो हम कभी भी गड्ढा हो, स्पीड ब्रेकर हो या भीड़, मतलब कहीं भी गाड़ी अगर धीरे करते हैं तो ये चीज़ चेक कर लें कि हमारा जो गियर है वो कम हो, कम लाइक कि अब जैसे मैं तीसरे गियर में गाड़ी चला रहा हूँ और स्पीड ब्रेकर आया, धीरे किया और मैं क्या किया गियर नहीं कम करके तीसरे गियर में ही गाड़ी को निकाल दिया हाफ clutch लेके, तो उससे भी क्या है clutch आपस में घसता है और घसने की वजह से वो ख़राब हो जाता है। नेक्स्ट पॉइंट जो है जिसकी वजह से Clutch plate ख़राब होता है और मेरा भी पहली दफ़ा हुआ था, वो जो है ना burn out. हम जब burn out मारते हैं, burn out यानी कि, कि गाड़ी को रोक के पीछे वाले टायर को जो हम घुमाते हैं, दोस्तों के सामने शो ऑफ करते हैं, लाइक लोगों के सामने, तो उससे भी क्या है Clutch plate पे असर पड़ता है। मेरे को अच्छे से याद है कि मेरी गाड़ी उस टाइम पे 20 से पच्चीस हज़ार किलोमीटर पे चला था और मेरे गांव में ना फ्लड आया था, तो उसमें जाके अब होता है ना सारे लोग मिल गए, ले clutch दबा के burn out मार रहे, वो क्या बोलते हैं पानी उड़ा रहे थे। तो उसमें क्या हुआ कि वो करते करते सडन से मेरे ऐसा फील हुआ कि जो आरपीएम पे मेरी गाड़ी ना चल रही थी और जितना पावर प्रोड्यूस कर रही थी सडन से वो डिक्रीज़ हो गई। तो मेरे को तो वो चीज़ समझ में नहीं आया। बाद में जब मैकेनिक के पास गया और वो जब उसको राइड लिया तो बताया कि इसका Clutch plate जल गया है, और उसने मेरे से पूछा तो मैं सारी बात बताया, तो वो बोले burn out की वजह से भी क्या होता है कि हमारे Clutch plate पे असर पड़ता है और वो जल जाता है। और ये burn out से याद आया कि <clears throat> ये मैटर नहीं करता कि आपकी गाड़ी कितनी चली है नहीं चली है। खुर्शीद भाई भी बता रहे थे कि एक गाड़ी थी दो या तीन दिन पुरानी थी, वो लेके गए घूमने, उसके बाद burn out मारे, burn out मारने में वो उनका भी Clutch plate क्या हुआ जल गया। तो आप लोग को ये ध्यान देना है कि आपको जो है ना burn out नहीं मारना है। अब आप स्टंट वगैरह कर रहे हो तो Clutch plate तो आपका बार बार जलेगा ही, बाकी कोशिश करना कि burn out ना ही करो तो बेहतर है। तो एक दो पॉइंट्स और है जो मैं आपको बताने वाला हूँ जो कि आपको नहीं करना है, और ये सारी पॉइंट्स अगर आप फॉलो कर लेंगे तो आपका जो Clutch plate है वो नहीं जलेगा। तो ये लास्ट दो पॉइंट्स में से पहला पॉइंट क्या है कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जब ट्रैफिक में वो फंस जाते हैं, ट्रैफिक में फंस जाते हैं, ये बात रिलेटेड है हाई स्पीड कम करने और गियर डाउन करने की, सेम वैसी पॉइंट है ये कि बहुत सारे लोग क्या करते हैं, अब मान के चलो कि तीसरे गियर पे हैं वो और ट्रैफिक में फंसे हुए हैं, तो वो क्या करते हैं कि उनको जो है ना गियर कम करने में पता नहीं क्या होता है, वो हाफ clutch पे ही थ्रॉटल ज़्यादा ज़्यादा देके, ये मतलब रेस ज़्यादा देके गाड़ी को निकालते हैं। तो मैं आपको कहना चाहूँगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि आप अगर ऐसा करते हैं तो मत करें। आप क्या करें, गियर सबसे लो गियर पे आ जाएं, लाइक ट्रैफिक में है तो सबसे लो गियर पे आ जाएं ताकि आपके Clutch plate पे इसका असर ना पड़े। उसके बाद लास्ट वाला पॉइंट जो है जिसकी वजह से इस बार मेरा जो Clutch plate ख़राब हुआ है वो ये है कि मेरा जो चैन स्पॉकेट है वो ख़राब हो गया था, और वो ख़राब होने की वजह से मैं भी क्या करने लग गया था, गाड़ी को पावर नहीं मिल रही थी, गाड़ी आगे नहीं बढ़ रही थी, तो मैं भी क्या करता था, गाड़ी चलाता था, तो जिसकी वजह से वो मेरा Clutch plate बीस हज़ार, मतलब पहली बार छब्बीस हज़ार के अप्रॉक्स और अभी बीस हज़ार के अप्रॉक्स पे जो है ना वो जल गया था। तो ये सारी जो पॉइंट्स है, अगर ये पॉइंट्स को आप फॉलो करेंगे, फॉलो इन the sense कि जो जिस चीज़ से मना किया गया है वो नहीं करेंगे, तो आपका जो Clutch plate है वो सेफ रह सकता है। तो I hope अगर ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। तो मिलते हैं किसी और ब्लॉग में, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।